साथियों नमस्कार एक वार फिर से स्वागत है नई वीडियो में दोस्तों मैं आपका दोस्त विश्वास शौदरी आईए आज आपको लेकर चलते हैं से मुरादावाद सहर में दोस्तों यहां आज हम आए हुएं 16 एनमार ट्रेक्टर की अजैनसी पर जो J.S. enterprises के नाम से है और हनुमान मूर्ती मुरादावाद पर इस दे थे दोस्तों यहां जानकारी करेंगे आज हम साथियों वीडियों आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर बैल आइकन दवाते हैं दोस्तों वीडियों लास तक बने रहे हैं आए जानकारी करते हैं 46 यनमार 57-24 के बारे में साथियों देखिए काफी सांदार लुक लिए हुए ये टेक्टर हैं फ्रेंट में चार लाइट है दे रखी हैं LED जो टेक्टर के लुक को और भी सांदार बनाती है साथियों प्रेंट टायर 75-16 के हैं इस टेक्टर के अंदर और 57 HP का बहुत ही बढ़िया टेक्टर है रेटेड आर्पीयम की बात करते हैं तो दोजार रेटेड आर्पीयम में है और बैक टायर दोस्तों 16-28 के जेके के मिले लिए साथियों डौल क्लच में है यह देखिए टेक्टर के बैक में एक प्लेट भी लगाई गई है नंबर प्लेट और दोस्तों लिफ्ट कैपेसिटी की बात करते हैं 2000 kg की लिफ्ट कैपेसिटी इस टेक्टर के अंदर है डौल क्लच है और साथियों साथी साथ काफी अच्छा डेजाइन पीछे से भी दे रखा है यह छोटा हिच कंपनी ने दे रखा है दोस्तों बात करें अगर हम इसके गेरों की तो बारा फोर्वर्ड गयर बारा रिवर्ड बिद शटर लीवर के साथ दोस्तों इस टेक्टर के अंदर की बात करें तो LED इंडिगेटर हैं पीछे एक लाइट भी दी गई है हमारे किसान भाईयों की आवसकता को ध्यान में रखते हुए यह दोस्तों बेट लगाए हुए हैं टेक्टर के बैक रिमों में दोस्तों वीडियों में लास्तक बने रहें दोस्तों यह जानक दोस्तों चार सेलेंडर का डेक्टर है यह 57 HP का 57 24-46 अनुमार दोस्तों यह ड्राइविंग सीट है जो काफी कंपरटेवल है अमारे ड्राइवर के लिए साती सात दोस्तों LED रीडिंग मीटर है और यह देखे यह फ्यूल टेंक का मिटर है और यह ठंडे गरम के लिए साथ यह बिल्कुल कार की तरह डिजाइन की किये गई है इंडिकेटर वगेरा इस ट्रैक्टर के अंदर और फ्यूड टैंक की कैपिसिटी जो है वो है 65 लीटर की काफी अच्छा इस्पेस है जो हमारे किसानवाई के लिए काफी आराम दायक है ड्राइवर के लिए काफी इस्पेस इस ट्रैक्टर के अंदर दोस्तो दे रखा है दोस्तो पावर स्टेरिंग में है ट्रैक्टर यह पूलेंड का टैंक है काफी अच्छा डिजाइन किया हुआ यह ट्रैक्टर 16CNMR है दोस्तो दोस्तो बात करें अगर इसकी स्पीड की तो 33.9 E-RPM और 37.9 फ्लाइअप E-RPM यह देखिए कार की तरह इसका बॉनट बिल्कुल बंद हो चुका है पावर स्टेरिंग में है दोस्तो काफी अच्छा लुक लिए हुए यह ट्रैक्टर है आप अपने किसी भी नजदी की डिस्टीबियुटर के पास या डीलर के पास जा सकते हैं इस ट्रैक्टर के बारे मां फुल जानकारी वहां से प्राप्त कर सकते हैं दोस्तो रेट बग करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकर यह अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों में सेयर कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद दोस्तों